जय हिंद, जय भारत। जीके जीएस के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं आपके लिए। सभी क्वेश्चनों को ध्यान से देखना और अपनी तैयारी को बेहतर करने की कोशिश करना। विश्व स्तर पर सबसे बड़ी रेल व्यवस्था किस देश की है? अमेरिका की। अमेरिका देश की है विश्व स्तर की सबसे बड़ी रेल व्यवस्था। भारत में प्रथम रेलगाड़ी कब चली? 16 अप्रैल अठारह को चली, मुंबई से थाने के बीच। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है 8.3 मिनट में पहुंचता है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर 8.3 मिनट में। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है थार रेगिस्तान है, यह है राजस्थान में। भारत की सबसे लंबी नहर है इंदिरा गांधी नहर है, यह भी राजस्थान में है। संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य है महाभारत है। संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य है महाभारत। महाभारत की रचना की महर्षि वेदव्यास ने। कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा की गई। कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। Dewas bank note press Bharat के किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? उन्नीस सौ सतासी में मिला। गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला उन्नीस सौ सतासी में। गोवा पुर्तगालियों से स्वतंत्र हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में। खुला नाला के नाम से किसे जाना जाता है? यमुना नदी को जाना जाता है। भारत की सबसे सहायक नदी है यमुना नदी। भारत का रूर किस के कहा जाता है? छोटा नागपुर के पठार को कहा जाता है भारत का रूर। जीएसटी संख्या में कुल कितने डिजिट होते हैं? पंद्रह जी डिजिट होते हैं, यानी पंद्रह होते हैं संख्या में डिजिट जीएसटी संख्या में। श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? झेलम नदी के तट पर है श्रीनगर। श्रीनगर को बसाया था सम्राट अशोक ने। पोखरण में प्रथम बार परमाणु परीक्षण कब किया गया? 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किया गया। उस समय प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी भारत की। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत को राज्यों का संघ कहा गया है? अनुच्छेद एक के तहत। तमाशा एवं लावणी कहाँ का लोक नृत्य है? महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। सिकंदर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? बेबीलोन में हुई थी सिकंदर की मृत्यु, बेबीलोन में। अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? टोडरमल। और अकबर का संरक्षक था बैरम खां।
कामाख्या मंदिर कहाँ पर स्थित है? असम राज्य में है। असम की राजधानी है दिसपुर। सात टापुओं का नगर किसे कहा जाता है? मुंबई को कहा जाता है। सपनों की नगरी भी कहा जाता है मुंबई को। पृथ्वी की सबसे निचली परत कौन सी है? क्रोड है। अजंता की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में है, औरंगाबाद में। भारत में पेट्रोलियम पर सर्वप्रथम पेट्रोल की खोज कहाँ की गई? पेट्रोलियम की खोज की गई डिगबोई असम में राज्य में 1901 में। किस देश ने मध्य रात्रि को सूर्य दिखाई देता है? मध्य रात्रि का सूर्य दिखाई देता है नॉर्वे में। आयकर किसके द्वारा लगाया जाता है? केंद्रीय सरकार के द्वारा लगाया जाता है। हैदराबाद किसने की नींव किसने रखी? कुतुब शाह ने। हैदराबाद है मूसी नदी के तट पर। किस देश के पास परमाणु कार्यक्रम नहीं है? डेनमार्क के पास नहीं है। टिटनेस किसके संक्रमण के कारण होता है? बैक्टीरिया के कारण होता है टेटनस। मैरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है? प्रशांत महासागर में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर। सबसे गहरा महासागर है प्रशांत महासागर विश्व का। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। देहरादून उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर। भारत की उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? लीला सेठ थी भारत की प्रथम महिला न्यायाधीश उच्च न्यायालय की। आधुनिक हिंदी का जनक किसे माना जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र को। स्कर्वी रोग का संबंध किससे है? मसूड़े से है। विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी रोग। बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने करवाया था गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? सिद्धार्थ है। कंप्यूटर का पिता कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। माई टूथ के लेखक कौन है? इंदिरा गांधी। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी का समाधि स्थल है शांति स्थल। भारत भारती के लेखक कौन है? मैथिली शरण गुप्त। भूमिगत मेट्रो रेल प्रारंभ करने वाला देश कौन सा है? इंग्लैंड है। इंग्लैंड की राजधानी है लंदन। चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन सा है? अमेरिका।
तमसो मा ज्योतिर्गमय कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से। वेद कितने हैं? चार, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। हिमालय किस श्रेणी की पर्वतमाला है? वलित पर्वतमाला है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल है दक्षिणी अफ्रीका में। वाटर लिली किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? बांग्लादेश का। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और बांग्लादेश की मुद्रा है टका। बांग्लादेश है त्रिपुरा राज्य को तीनों तरफ से घेरे हुए है। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई उन्नीस सौ उनतालीस में। दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा क्या है? रैंड है दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा, रैंड। लौह तत्व का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है पालक को। पालक में होता है लौह तत्व सबसे अधिक। चीन का राष्ट्रीय खेल है टेबल टेनिस। चीन की राजधानी है बीजिंग। बीजिंग का पुराना नाम है कीपिंग। राज्य हड़प नीति किससे संबंधित है? लॉर्ड डलहौजी से। कलिंग का युद्ध कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी नदी। वरद गंगा के नाम से भी जाना जाता है गोदावरी नदी को। किस राजस्व के शासनकाल में सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए गए थे? गुप्त वंश में। गुप्त वंश की स्थापना की थी श्री गुप्त ने। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। कमेंट करके बताएं वीडियो आपको कैसी लगी। चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। रोम किस नदी के तट पर स्थित है? टाइबर नदी के तट पर स्थित है। इटली की राजधानी है रोम। चेचक रोग किसके कारण होता है? विषाणु के कारण होता है चेचक रोग। भारत रत्न पाने वाले पहले संगीतकार कौन थे? पंडित रविशंकर। ऊंच ताप को किससे मापा जाता है? पायरोमीटर से। कौन सी मिट्टी ज्यादा जल सोखती है? दोमट मिट्टी। भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम माह कौन सा है? चैत्र माह। भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर को संसद के द्वारा स्वीकार किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया था? 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। स्वतंत्र पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विभाजन कब हुआ था? 1907 में सूरत कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में। मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब किस प्रकार का होता है? वास्तविक और उल्टा होता है।
और मानव की आंख में प्रतिबिंब दिखाई देता है कॉर्निया में। आगा कप का संबंध किस खेल से है? हॉकी से है। हॉकी का जादूगर कहा जाता है मेजर ध्यानचंद को। दार्जिलिंग पर्वतीय नगर भारत के किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल में है। पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता। साइंस सिटी भी कहा जाता है कोलकाता को। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। इंसुलिन की खोज किसने की थी? फ्रेडरिक ग्रांट ने की थी। इंसुलिन की कमी से होता है मधुमेह रोग। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय एकता दिवस। एशिया विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मनीला में स्थित है। टेहरी बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? भगीरथी नदी पर हुआ है, उत्तराखंड राज्य में। भारत का सबसे ऊंचा बांध है टिहरी बांध। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में है। अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी। नाजीवाद की स्थापना किसने की थी? एडोल्फ हिटलर ने की थी। मौसम विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। भारत की राजधानी है नई दिल्ली। नई दिल्ली राजधानी बनी 1911 में लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के शासनकाल में। भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी। विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था? डार्विन ने दिया था। विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? 14 नवंबर को मनाया जाता है। बाल दिवस भी मनाया जाता है 14 नवंबर को। मालप्रभा परियोजना किस राज्य में है? कर्नाटक राज्य में है। मालप्रभा परियोजना है कर्नाटक राज्य में। विटामिन ए के आविष्कारक कौन थे? मैकुलन थे। मैकुलन थे विटामिन ई के आविष्कारक। अंतिम मराठा पेशवा कौन थे? बाजीराव द्वितीय थे। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड लिनलिथगो थे। लिनलिथगो। विटामिन सी की खोज किसने की? होलकट ने की। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? बाबर के। मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी बाबर ने 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद। भारत में पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले राजस्थान के किस जिले में शुरू की गई? नागौर में जिले में शुरू की गई उन्नीस सौ उनसठ में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा।
ऋग्वेद का हिंदी में अनुवाद किसने किया था? दयानंद सरस्वती ने। आर्य समाज की स्थापना भी की थी दयानंद सरस्वती ने 1875 में मुंबई में। दयानंद सरस्वती का बचपन का नाम था मूल शंकर। 10 डिग्री चैनल किसके बीच अवस्थित है? अंडमान निकोबार के मध्य स्थित है। अंडमान निकोबार की राजधानी है फोर्ट ब्लेयर। हिरोशिमा पर परमाणु बम विस्फोट कब हुआ था? 6 अगस्त 1945 को। हिरोशिमा है जापान में। बम गिराया गया था अमेरिका के द्वारा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान है। राजस्थान की राजधानी है जयपुर। पिंक सिटी कहा जाता है जयपुर को। सांभर झील है जयपुर में। रबड़ उत्पादन में देश का अग्रणी राज्य कौन सा है? केरल। और विश्व में सबसे अधिक रबड़ होता है थाईलैंड में। बनिहाल दर्रा किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर में। मोतियों का द्वीप किसे कहा जाता है? बहरीन को कहा जाता है। एम्पीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कब रखा गया? 1955 ईस्वी में। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की? उत्तरी ध्रुव की खोज की रॉबर्ट पियरी ने। ग्रहों की ग्रहों की खोज आएगा यहाँ पर मिस्टेक। ग्रहों की खोज सोलह सौ ईस्वी में किसके द्वारा की गई? केपलर के द्वारा की गई। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा कहा गया है? अनुच्छेद 32 को। सर्वाधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व कौन सा है? क्लोरीन है। संसार का सबसे बड़ा डाक नेटवर्क किस देश का है? भारत का। कैप कोमोरिन किस महासागर में स्थित है? यह आएगा किस महासागर में स्थित है? हिंद महासागर में स्थित है। दूरदर्शन का पहला प्रसारण कब प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। कपास के लिए सबसे उत्तम मिट्टी कौन सी है? काली मिट्टी। सबसे अधिक कपास होती है गुजरात राज्य में। श्रीलंका में घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? पटाना के नाम से जाना जाता है। मूल कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया है? सोवियत संघ के संविधान से। सोवियत संघ यानी रूस के संविधान से लिया गया है मूल कर्तव्यों को। पटाखा किस देश की मुद्रा है? मकाऊ की। रक्षा किस सूची का विषय है? संघ सूची का विषय है रक्षा। मधुशाला के लेखक कौन है? हरिवंश राय बच्चन। ऋग्वेद काल में सबसे प्रमुख देवता कौन थे? इंद्र।
ब्लैक पैगोडा आएगा यहाँ पर, पे, ब्लैक पैगोडा मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? यह स्थित है ब्लैक पैगोडा, पैगोडा स्थित है यह उड़ीसा राज्य में। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? आठ अनुसूचियां हैं संविधान में, और वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या है संविधान में बारह। टीकाकरण की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने। राष्ट्रीय राजमार्ग एक किन दो शहरों को जोड़ता है? दिल्ली को अमृतसर से जोड़ता है। अमृतसर है पंजाब में। स्वर्ण मंदिर है अमृतसर में। पंजाब को बसाया था गुरु रामदास ने। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो है सिंध प्रांत में, पाकिस्तान में। और हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी 1921 में दयाराम साहनी ने। तीर्थ यात्रा पर कर लग, लग, कर, लगाने वाले तीर्थ यात्रा पर लगने वाले कर को किस मुगल शासक ने समाप्त किया था? अकबर ने। दीन इलाही धर्म की स्थापना भी की थी अकबर ने। वी डी सावरकर ने 1904 में अभिनव भारत की स्थापना कहाँ की थी? लंदन में। ब्रिटेन की राजधानी है लंदन। विश्व में सबसे अधिक वन किस देश में है? कांगो देश में। और भारत में सबसे अधिक वन है मध्य प्रदेश में। विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी और भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी, 2525 किलोमीटर। रेडियो का आविष्कार किसने किया था? मार्कोनी ने। किस महाद्वीप को डार्क महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? अफ्रीका।